नमस्कार में हो प्रिया आज़े 21 नवंबर खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नज़र सुर्खियों पर बिहार में इन पदों पर अब होगी सीधी बहाँ बिहार में ट्रेनिंग कर चुके एनम अभिर्थियों के लिए खुश खबरी बिहार में अगले साल से सौरूर जब से होगा बिजडी काउट पादन अब चले बढ़ते हैं बिहार की 25 बड़ी खबरों की और विस्तार से 23 से 30 नवंबर तक लागू हुआ अनलोक 9 बीते दिन बिहार सरकार ने बिहार में अनलोक 9 की घोशना की है जो कि 23 से 30 नवंबर तक लागू रहेगी इस दौरान विवास समारों के दौरान बारात जुलू सियानी की नाचुगाने और डीजे के अनुमती नहीं रहेगी ताजा गाइडलाइन के अनुसार शादी की सूच्रा कम से कम 3 दिन पहले थाने में देनी होगी वहीं श्राध कारिक्रा में भी COVID प्रोटोकॉल का पालन करना पड़ेगा वैसे राज़े जहां कोरोना के मामले ज्यादा है वहां से बिहार आने वालों का कोरोना टेस्ट अनि कर दिया गया है कि वो स्थानिय पर स्थित्यों के अनुसार प्रतिबंधों को और सक्थ कर सकते हैं ग्याथो 22 नमबर को खत्म हो रहें अन्लॉक आठ से पहले श्रैनिवार को क्राइसिस मानेज्मेंट क्रूप की बैठा के बाद ये निर्डे लिया गया है बिहार में अगले साल से सौर उर्जा से होगा बिजली का उतपादन बिहार में बिजली के बिल में हो रही बढ़ोतरी के बीच ही बड़ी खबर सामने आई है बिहारवासियों को लंबी बिजली बिल से राहत दिलवाने के लिए बिहार में अगले साल से सौर उर्जा से बिजली उत्पादन की तयारी हो रही है साथ ही आने वाले दनों में सोलर लाइट से विहार जग मंगाने लगेगा इसको ले करे टीवी भारत से बातचीत के दौरान ब्रेडा डारेक्टर आलोक कुमार ने बताया है कि राज्व सरकार की इस पर योजना की माध्यम से विहार के लगभग 2000 लोगों को प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष रूप से रोजगा रुपलब्थ हो पाएगा आज विहारी बस्टे स्पेशल में हम बात करेंगे निहा शर्मा की निहा शर्मा का जन्म आज वी के दिन विहार के भागलपुर जिले में हुआ था निहा शर्मा एक भारती मॉडल और फिल्म अभी रेटरी है निहा ने अपनी शुरवाती पढ़ाई माउंट कार्मल स्कूल भागलपुर से संपन की है उन्होंने नाशनल इंस्टिटूट ओफ फैशन टेक्नोलोजी से फैशन डिजाइन की पढ़ाई की उन्होंने हिंदी सिनमा में मोहित सुरी की फिल्म क्रूग से अपना पहला कदम रखा था हाला कि उनकी यह पहली फिल्म बॉक्स ओफिस पर कोई खास कारणावा नहीं कर सकी इसके बाद वो तेरी मेरी कहानी और कॉमेडिय फिल्म क्या सुपर कूल है हम समीत अने फिल्मों में भी नजर आई है अब आई जो आते हैं बिहार के मौसम का ताजा हाल सुबे में आज सुबह कई जगों पर ठंड बढ़ गई है बादल की ओट से धूप के छिप जाने के कारण सुबह काफी देर तक मौसम में ठंडापन महसूस किया गया यह पीते दिन भी ऐसा ही देखने को मिला था जिसके बाद आने वाले 48 घंटे में पटना में और भी ठंड की उमीद जदाई जा रही है मौसम विज्यान केंदर पटना के पुरवारुमान के मुताविक दो दिन में ठंड बढ़ जाएगी मौसम विज्यानी के माने तो अरब साकर के उपरी हिस्से में निम्न हवा के दबाव की वज़र से वहां से विस्तारित बादलो का प्रभाव देश की मैदानी हिस्से से होते वे बिहार तक पहुँच रहा है एमस पटना में इंजीनर की पदो पर निकाली गई भरती औलिन या इंस्टिटूट अफ मेडिकल साइंस पटना ने इंजीनर और ने पदो पर भरती के लिए उमिदवारों से आवीदन आमंतुरित किये हैं इच्छोक और योगी मिदवार एमस पटना की आधिकारिक वेबसाइट एमसपटना.org के माधियम से पदो के लिए उन्नाइन आवीदन कर सकते हैं पदो के लिए आवीदन करने की आखरी तारीक 20 दिसंबर 2021 सक है भरती ग्रूप A और ग्रूप B पदो के लिए की जाएगी ध्यान रहे उमिदवार जो ओन्नाइन आवीदन करना चाहते हैं वो यहां उपलब धिविस्तरित अधिसूच्रा के माधियम से सेक्ष्टिक योगिता और आयू सीमा की जाज कर सकते हैं इंटर्व्यू के लिए बुलाए जाने के योगिय पाई जाने वाले उमिदवारों की लिस्ट 30 दिसंबर 2021 को वेबसाइट पर प्रकाशित की जाएगा बिहार के राजगीर में आपको देखने को मिलेगा बहुत कुछ खास राजगीर बिहार के धार्विक स्थलो की स्थूची में शामिल एक प्रमुख परिटन सल है ये शहर अपनी खूबसूरत बादी, पहाडियो, घने, हरे भरे, जंगलो, जढ़ने और गुफाओं के लिए फेमस है यहां के प्रमुख परिटन सलो में शांती स्थूब, मखदूम कुंट, विमसार की जेल, वीरियातन संग्रहाले, साइकलोपियन, दीवार, वेनुवन, गृधा कुटा, सोन भंडार, सब्त पर्णी गुफा शामिल है इसके अलावा यहां मनियार मठ, कुंडल पुर, तपो धर्मा मंदिर, हुइन सौंग मेमोरियल हॉल, सारी पुत्र का स्थूब, अजात शत्रु किला, पांडुपो खर घुमने लाइक है, जगों में शामिल है वहीं जरासंग का खाड़ा, चैरियेट, ट्राक, होट स्प्रिंग्स और घोडा का टोरा जील भी दर्शनी है बिहार में तिर्पन हजार स्टूडन को 25,000 देने का किया गया अलान बिहार में स्टूडन राश्री के लिए सिक्षा विभाग के 134 करूर रुपे के प्रस्ताफ को वित विभाग से हरी जंडी मिल गई है बताया जा रहा है कि जल्धी प्रोथसाहन राश्री इन शात्राओं के बैंक खाते में भेज दी जाएगी प्रोथसाहन राशी सरकार के साथी वितरहित मानिता प्राप्ठ कॉलेजस से 2008 की बातसना तक पास शात्राओं को दी जाएगी वही वीर कुवर सिंग, जैप्रकाश नारायन और मगद विश्विद्याले की लापरवाही की कारंतीनों विश्विद्याले के मानेत अपराप्त कॉलेजों की छात्राओं का सत्यापन नहीं हो सका है बिहार में इन पदों पर अब होगी सीधी बहाली बिहार में सिक्षगों की बहाली का मुद्दा हमेशा से विवादों में रहा है हालाके इन सब के बीच प्रदेश के राजिकी कृत और परियोचना कन्या उच्छ माधमिक विद्याले के प्रधाना ध्यापकों की पदों पर सीधी बहाली करने जा रही है इसको लेकर बिहार माधमिक सिक्षा कारियाले ने सभी 38 जिलों से राजिय की कृत और परियोचना कन्या उच्छ माधमिक विद्याले के प्रधाना ध्यापकों के पदों की रिख्तियां 31 दिसंबर तक मांगी है रिख्तियां आने के बाद सीधी न्युक्ति के लिए बिहार लोग से वायो के सूची सौपी जाएगी बार बार पारदर्शुता की मांग कर रहे हैं मिली जानकारी के नुसार अब क्यांडिडेट्स की मांग है कि इस बार OMR शीट की कारवन कॉपी और प्रश्णों के बुकलेट एक्जाम खत्म होने के बाद परिक्षार्थियों को दे दिये जाने चाहिए इतना ही नहीं अब्यर्थियों की मांग ये भी की जा रही है कि आंसर की जारी किया जाना चाहिए और रिजल्ट प्रकाशन के साथ ही कट ओफ और सभी परिक्षार्थियों का मार्क्स जारी किया जाना चाहिए बिहार में ट्रेनिंग कर चुके एनम अभियर्थियों के लिए खुश खबरी बिहार के सरकारी एस्पतालों की चुकितसा सेवा को आधुनिक और बहतर बनाने का काम तेजी से हो रहा है इसको लेकर आठ महीने में राजुके सरकारी एस्पतालों में 20,000 एनम की बहाली होगी इसकी प्रक्रिया चल रही है इसकी साथी बिहार में डॉक्टरों की भरती प्रक्रिया चल रही है ये बाते स्वास्तमंत्री मंगल पांडे बाढ़ ने भुविनेश्वरी चौक के पास स्थित पवन अस्पताल ट्रॉमा सेंटर का उधगाटन करने के दौरान कही इसको लेकर रुष्णा ने कहा कि नीजी अस्पतालों को भी सरकार बढ़ावा दे रही है ताकि स्वास्त सेवाई सहज रूप में जरूरतमन मरीजों को हर जगे मिल सके सरकारी चुकित साथ सेवाउं की शमता में लगातार बढ़ोतरी की जा रही है विहार में अब आप पोस्ट मैं से भी जमा करवा सकेंगे इसके अनसार पोस्ट मैं अब पत्र बाटने के लावा घरों में जाकर होल्डिंग टैक्स, बिजडियो और टेलेफोन बिल भी जमा करवाने का काम करेंगे जो हनकारी के अनसार वभाग की तरफ से इस पर काम चल रहा है हाला कि इसके एवज में पोस्ट मैं को घर आने का चार्ज देना होगा इसके लिए 10 रुपे से लेकर 25 रुपे तक खर्च करने पड़ेंगे अब इस निगम के जड़िये होगा बालु खनन बिहार में बालु खनन को लेकर लगातार चर्चाएं हो रही हैं और हाली में सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद कई जिलों में खनन शुरू करने की तैयारी भी तेज है इसे बीच बिहार में बालु खनन को लेकर एक और बड़ी जानकारी निकल कर केस सामने आई है जिसके तहब बिहार के खननन मंत्री जनक राम की तरफ से दी गई जानकारी के नसार बिहार में बालु खनन का मामला सुप्रीम कोर्ट में लंबित होने की वज़े से बिहार में खनन कारे वाधित था लेकिन अब धीरे धीरे स्थित्या सामान होने की तरफ है अब खनन निगम के जरिये बालू का उत्खनन कराया जाएगा इसके लिए नैसीरे से सर्वे का काम भी किया जाएगा आपकी जानकारी के लिए आपको बता दे कि ल anticipation के बिहार में बालू उत्खनन पर रोक लगी थी दरसल केंदर सरकार के वर्षिक सर्वेक्षन रिपोर्ट की घोशना भी ते दिन हुई है जिससे अपने 5 साल के रिकॉर्ड को कायम करते वे इंद और पहले स्थान पर रहा वहीं बिहार के लिए गर्फ की बात ये रही कि सुची में मुंगेर को दूसरा और पतना को तीसरा स् रास्टरपती ने स्वच्छुता पुरसकार विजेता शेहरों की अच्छी प्रथाओं और चलन को अपनाए जाने की बात भी कई अमिताब बच्छन के साथ नजर आएंगे सुपर थर्टी के संस्थापक आनंद कुमार आनंद कुमार वो नाम जिनको आज किसी भी परिशे की जरूरत नहीं है क्योंकि उन्होंने नीस्वार थे इतने बच्छों की जिन्दगी सवारी है जिनकी हम और आप कलपना भी नहीं कर सकते यही कारण है कि अनंद कुमार जहां भी जाते हैं लोग उन्हें सुनने के लिए बेताब हो जाते हैं और बच्छ के बीसी का हो तो बात ही कुछ और है क्योंकि जलती सुपर 30 के संस्तापक आनंद कुमार के बीसी के मंच पर अमिताब बच्छन के साथ नजर आने वाले हैं मिली जानकारी के निसार आनंद कुमार 24 और 26 नवंबर को के बीसी में फिर एक बार एक्सपर्ट के रूपे दिखेंगे खास बात यह है कि यह पहला मौका नहीं है जब आनंद कुमार के बीसी के मंच पर आये हैं वीटीयार जाने वाले परेटिकों के लिए कई तरह की नहीं सुबधाएं शुरू होंगी आपकी जानकारी के लिए आपको बता दे कि वीटीयार में क्याबनेट के तमाम लोगों के ठहरने की विवस्तान नहीं होने की कारण जुला मुख्याले से लेकर बगहा तक के महत्वपूर्ण गेस्ट हाउस और होटेल भी रिजर्फ करा लिए गये थे यह बैठक कंवेंशन हौल में होनी थी मुख्य मंत्रीवाल में की नगर के अपने दोरे के दौरान कई महत्वपूर्ण परियोजनाव की भी शुरवात करने बाद है बिहार के सभी विश्विद्यालियो और कॉलेज की ओनलाइन होगी मॉनिटरिंग बिहार के तमाम विश्विद्यालियों और अंगीभूत कॉलेज समेट अन्य उच्छ सिक्षन संस्थानों में वित्य प्रबंधन की ओन्नाइन मॉनिटरिंग की जाएगी इसको लेकर सिक्षामंत्री विजेकुमार चौधरी ने बीते दिन अनुग्रह नरायन सिन्हा समाजिक अधियन संस्थान में आयोजित तकनीगी कारिशाला में रूसा मॉनेटरिंग पोर्टल को लॉंच करने का काम किया है कारिशाला में सभी कुल सचिव और प्रचारे समेत अन्य अधिकारी शामिल हुए है इस जौरान सिक्षामंत्री विजेकुमार चौधरी ने पोर्टल पर सिक्षन संसानों की वितिये प्रबंधन की जानकारी को सारवजिनी करने पर जोर दिया है साथ ही कहा है कि सरकार का यह बड़ा फैसला है कि वितिये प्रबंधन में पूरी पार्दर्शिता भरती जाए पटना के ज्यान भवन में जिन लोजपा मनाईगी अपना स्थापना दिवस जिसकी तहत उन्हा ने कहा कि इसी को लेकर आज पार्टी के सभी जुलाध्यक्षों के साथ बैठे की गई जिसमें यह तैह हुआ है कि 19 नवंबर को पतना के ज्यान भवन में इस कारिक्रम का आयोचन किया जाएगा पूरे बिहार में पार्टी का संगठन है अब हर जुले में जदियू ने तक गाएंगे सीम नितेश की गाथा बिहार विदान सबाट चुनाव में जदियू की परफॉर्मेंस की बाद सवाल सरकार के कारेकाल पर उचने लगे यही कारण है कि अब अपनी पार्टी को पहले जैसा मजबूत करने के लिए सरकार ने एहम फैसला लिया है जुसके तहर जदियू के सभी नेताओं और मंत्रियों को एहम जिम्धारी दी गई है निदेश कुमार की सरकार एक साथ पूरा होने पर आगामी 24 नवंबर को जनता दल युनाइटिट की तरफ से राजवभर में कारेकरम का आयो जन कर रही है चौथे कारेकाल के दौरान सरकार ने जनता के लिए क्या क्या किया है ये बताने के लिए पार्टी के नेताओं और मंत्रियों को गाउं काउं में उतारा जाएगा इसके लिए सभी जिलों में कारेकरम की कमान अलग-अलग नेताओं को सौपी गई है समदर्शी नित्रतुव और समावेशी विकास के 15 साल बेमिसाल कारिकर्म का विशे तै किया गया है सेथ नितीश ने किया उद्योगिक नीती पर समीक्षा बैठा मुख्यमंत्री नितीश कुमार ने बीते दिन इंलस्ट्रियल पॉलिसी को लेकर समीक्षा बैठा कि इस दोरान उद्योग मंत्री शाहनवाज हुसेन और विभाग यदिकारियों के साथ मुख्यमंत्री आवास में इस बैठा का आयोजन हुआ इसको लेकर बिहार बे नितीश सरकार के दोरान अब तक 3-3 पॉलिसी जोकी लागव हो चुकी इसके बारे में चर्चा हुई क्योंकि इस पॉलिसी के लागो होने के बावजोद उद्योग पती बिहार सरकार की पॉलिसी को लेकर अपनी आपती दर्श करवाते रहे हैं जिसको लेकर ही सरकार ने चर्चा की साथ ही और द्योगीक पॉलिसी में आगे और कैसे सुधार किया जाए जिससे उद्योग पतियों को लुभाया जा सके स्विशे पर भी चर्चा हुई कुल मिलाकर उद्योगों को बिहार में आकर शुद करने की रिन्नीती को लेकर बीटे दिन की बैठर कई माईनों में एहमानी गई शराबन्दी को लेकर बिहार के बाहन मालिक देंगे हलफ नामा बिहार में पुरन शुराबंदी लागो है हालाकि इसके बावजुद भी अवेद शुराब का गारोबार डगातार हो रहा है यही कारण है कि अब बिहार सरकार शुराबंदी मामले को लेकर किसी को भी बख्षने के मूड में नजर नहीं आ रही है इसी को लेकर भिहार सरकार 26 नवंबर से बसो पर जाग रुकता अभियान चलाने वाली है। सभियान के तहट गाड़ी मालिक और ड्राइवर को शबति दिलाए जाएगा कि वो गाड़ी में शराब की तसकरी नहीं होने देंगे और कभी भी शराब का सिवन नहीं करेंगे। विवात के दौरान चीन ने 1962 में संगर्ष विराम गायलान किया। केरल के थुमबा छेत्र में 1963 में रॉकेट छोड़े जाने के साथ ही भारत का अंतिरिक शुकारिक रम शुरू हुआ। अज जी के दिन हुआ था। भारतिये विज्यान चंदर शेकर विंकर्ट रमन कानिधन 1970 में आज जी के दिन हुआ था। प्रती डीटर थे पर हाफ स्वेटर पहन लिया था जो इसके बाद उनका यह टेप नजर नहीं आ रहा था घंपरेटे आधार कार्ड में अपडेट करें नया मोबाइल नमबर अगर आपके आधार कार्ड में कुछ गरत हो गया है या आपके आधार में कोई दिये गया नमबर को बदल दिया गया है तो आप इस आसान स्टेप्स को फॉलो करके आसानी से अपडेट कर सकते हैं अपने आधार कार्ड पर अपना फोन नमबर अपडेट करने के लिए सबसे पहले पर भेजेगे ओटीपी को दरच करना होगा आधार में फोन नमबर अपडेट करने के लिए मोबाइल नमबर चुने सभी आवश्यक डीटेल्स भरे आपके आपडेट करना चाहते हैं ऑप्शन का चुयन करना सुनेशुद करें एक नया पेज दिखाई देगा और आपको एक क्याप्शन कोड दरच करना होगा मोबाइल नमबर पर एक ओटीपी भीज़ा जाएगा ओटीपी को वेरिफाई करें और सेव एंड प्रोसीड ऑप्शन पर दिखाए बिहार के युवाओ ने फिल्म मेकिंग में फिर से लहराया पर चंग बिहार और प्रतिभाद दोनों एक दूसरे के पूरक है यह कारण है कि समय समय पर छेतर चाहे जो भी ओ बिहारीयों का बोलबाला देखने को मिलता ही है और यह खबर सुनकर आप भी यही कहेंगे विहार कृषिव विश्विद्याले के मीडिया सेंटर दोवारा निर्वेत फिल्म उमीद ने राश्ट्रिय स्तर पर पहच्वान बनाने में सफलता हासिल की है सबसे खास बात यह है कि इस फिल्म का अंतिम सूची के लिए चयन पाँचवी राश्ट्रिय फिल्म फेस्टिवल अवार्ड के लिए हो गया है इस फिल्म को नॉन फिक्शन स्ट्रेनी में चुना गया है इसको लेकर मीडिय सेंटर के प्रभारी पदादिकारी डॉक्टर एस पार्टिल ने जानकारी साचा की है साथ ही उन्होंने बताया कि विश्विद्याले को यह अवार्ड 25 नवंबर को हैदराबाद में होने वाले फिल्म फेस्टिवल में दिया जाएगा कल हमारे दोरा पूछेगे सवाल का जवाब आप में से बहुत सारी यूजर ने हमें कॉमेंट करके दिया था उसके लिए आपका बहुत बहुत धनेवाद आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है मनीश मोहरा, गौतम कुमार, नुनु कुमार, पपिता यादव, पंकेच कुमार दास, शुंकर मुख्या, गौतम कुमार सिंग, सोनु कुमार, नितीश कुमार, राजीव कुमार, विकास कुमार, दिव्यान शु कुमारी, विक्रम कुमार, रितेश कुमार, य जरूरत है अपने जवाब हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं इसके साथ ही आज चुके लिए बस इतना ही विहार की बड़ी खबरों से अबडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चानल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकों दबारा ना भोले धन्यवाद